लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाइए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए न्यूज़ 29 इंडिया को सब्सक्राइब करें।
नमस्कार, मैं हूँ कविता पांडे और आप देख रहे हैं News29India. अयोध्या में बाबरी मस्जिद पक्षकार इकबाल अंसारी ने नागरिकता संशोधन बिल का समर्थन करते हुए लोगों से कानून को समझने की अपील की है। इकबाल अंसारी का कहना है कि इस कानून को लोग पहले समझें। वहीं उन्होंने कहा कि उग्र धरना प्रदर्शन से देश को नुकसान ही होगा। यहां अफवाह फैलाकर लोगों को गुमराह किया जा रहा है। देश के हित के लिए सरकार ने कानून बनाया है। मुसलमानों या हिंदुओं के लिए कानून नुकसान दे रही है। राजनीतिक पार्टियां देश में हिंदू मुस्लिमों में नफरत फैलाने में लगी हुई है। बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से जो घुसपैठ करेगा उसको नागरिकता देना ठीक नहीं है। पहले से रह रहे मुस्लिमों को कोई दिक्कत नहीं है, जो घुसपैठिए हैं उनको नागरिकता नहीं मिलती तो यह अच्छी बात है।
देखिए, सवाल हमारे यहाँ हिंदुस्तान का है, हमारे देश का है। सी ए बी जो है, ये जो है, जो बिल पास हुई है, इस पे लोग जो है इस, इसको पहले समझें, क्योंकि ये हमारे देश का कानून है और लोग धरना प्रदर्शन जो है इस तरीके से उग्र होके ना करें, क्योंकि हमारे देश का नुकसान होगा। इसके लिए उच्च अधिकारी बने हुए हैं, अपने यहाँ डीएम है, कमिश्नर हैं, क्योंकि जो है इस मसले को लेकर के अफवाहें गलत फैलाई जा रही हैं, लोगों को गलत बताया जा रहा है और उस बातों पे लोग ध्यान ना दें, क्योंकि सरकार ने जो भी नियम कानून बनाए हैं, जो कानून बने हुए हैं, वो देश के लिए बेहतर है। ऐसा नहीं है कि वो जो है आम मुसलमानों के लिए, आम हिंदुओं के लिए नुकसान है। पहले लोग उसको समझें, क्योंकि पार्टियां जो लगी हुई हैं वो चाहती हैं कि हिंदू मुसलमानों में एक नफ़रत पैदा हो और यह सरकार भी जो है और अपने देश का नुकसान हो। हमें, हम तो यही चाहते हैं, हम यही संदेश देना चाहते हैं कि इस पर कोई ऐसा धरना प्रदर्शन लोग ना करें और इसको अपने यहाँ सही तरीके से अपने उच्च अधिकारियों के यहाँ इसकी पहले मालूमात करें, उसके बाद में कोई काम करने से पहले एक बार, एक बार की सोच लें कि हमारा कानून जो है कहाँ पे है, क्या कह रहा है, उसके बाद में कोई काम करे। पहले लोगों ने समझा नहीं और धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया। हम तो ये समझ रहे हैं कि ये दास देश में जो कानून आया है, चाहे वो बांग्लादेश हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे अफगानिस्तान हो, जो भी घुसपैठ करेगा उसके लिए यहाँ नागरिकता नहीं दी जाएगी। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन सवाल यहाँ दे, हमारे जो देश का है, लोग उसको जानते नहीं। भाई जो लोग पहले से रह रहे हैं उनके लिए कोई जो है कहीं कोई बात नहीं है। जो लोग इस तरीके से नए आज जो है घुस रहे हैं उनके लिए अगर सरकार उनको पूछती है, नागरिकता नहीं देती है, तो उसमें बवाल करने की ज़रूरत नहीं है। पहले सरकार से उनके बने हुए कानून, कानून की मालूमात करें।
अयोध्या से मोहम्मद आलम की रिपोर्ट। फिलहाल Bulletin में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए News29India.